अंग्जोतिश में जन्तिथी के अनुसार कुछ चीजों का इस्तिमाल करना करीयप, व्यवसाय, सेहत आदी के लिए अतिलापकारी हो सकता है। आए जानते हैं कि जन्तिथी के अनुसार किन चीजों का इस्तिमाल करना शुब है। मुलांक 1 यानी 1, 10, 19 और 28 तारीख को जन्मे लोगों को सोने का चल्ला या अंगूंठी पहननी चाहिए मुलांक 2 यानी 2, 11, 20 और 29 तारीख को पैदा हुए लोगों के लिए चांदी का चल्ला या कंगन पहनना शुप माना गया है मुलांक 3 यानी 3, 12, 22 और 30 तारीख को पैदा हुए लोगों को अपने पास पीलर उमाल रखना चाहिए किसी भी महीने की 4, 13, 22 और 31 को जन्मे लोगों को अपने पास लकली का पैन रखना चाहिए ये शुब माना गया है माना जाता है कि 5, 14 और 23 तारीख को जन्मे लोगों को रूपे पैसे हरे रंग की पर्स में रखना चाहिए ये हुपाय विशेश, फलदाई साबित हो सकता है किसी भी माह की 6, 15 और 24 में जन्मे लोगों के लिए हीरा धारन करना शुब माना जाता है इन जातकों के लिए इत्र लगाना भी फलदाई माना गया है मुलांक 7 यानि किसी भी माह की 7, 16 और 25 तारीख को जन्मे जातकों के लिए मेटल की घड़ी का इस्तिमाल करना शुब माना जाता है मुलांक 8 यानि किसी माह की 8, 17 और 26 तारीक में जन्मे लोगों के लिए नीले रंग कर माल पास में रखना शुब माना गया है महीने की 9, 18 और 27 तारीक को जन्मे लोगों के लिए हाथ में कलावा या मौली बांधना शुब माना जाता है